दोस्तों Realme India का सबसे पहला 5G फोन इंडिया में लांच करने जा रहा है जिसका नाम है Realme X50 Pro और इस फोन में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm का Snapdragon 865 का प्रोसेसर और यह फोन 5G होने वाला है और इस फोन में आपको Dual Selfie Camera मिलने वाला है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब करके बैल आकेन को दवाना नहीं भूलीगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटा फट से शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम इस फोन की डिजाइन के बारें बात करते हैं तो बैक में आपको गलास का बैक मिलता है जोकी गलासी फिनीच के साथ आता है और इसके साथ आपको क्वाटरेर कैमरा और नीचे में आपको डियल मी की प्रांडिंग देखने को मिल जाएगी दोस्तों इसके बाद हम इस फोन की डिस्प्ले के बारें बात करते हैं तो इस फोन में आपको 6.75 इस फोन में आपको 6.25 इस फोन में आपको 6.25 बारें बात करते हैं तो इस फोन में आपको 6.128 GB, 8.256 GB और 10.256 GB का रैम बेरेंट के साथ ये फोन आता है और दोस्तों इसके बाद हम इस फोन की अगर कैमरा के बारें बात करते हैं तो इस फोन में आपको रियर में आपको quad camera मिलता है जिसका की main sensor है 64 MP का और इसमें Sony का IMX686 का sensor लगा हुआ मिल जाता है और इसके साथ आपको 8 MP का ultra wide angle lens और 12 MP का telephoto lens और 2 MP का micro lens देखने को मिल जाएगा दोस्तों इसके बाद हम इस फोन की अगर selfie camera के बारें बात करते हैं तो selfie में आपको punch hole camera के साथ ये आता है dual selfie camera के साथ जिसका की जिसमें की आपको 32 MP का main camera है और 8 MP का secondary camera इसमें आपको देखने को मिल जाएगा इसके बाद दोस्तों इस phone की अगर operating system के बारें बात करते हैं तो इसमें आपको android 10 पे ये phone run करती है और इसके बाद हम इस phone की अर्ड बैटरी के बारें बात करते हैं तो बैटरी में आको 4500 30,000 के आसपास 35,000 के आसपास होगा तो 35,000 में 5G फून देने वाला इंडिया का पहला स्मार्ट फून यह कहलाईगा और यह फून आपको 24 ताड़ी को इंडिया में लॉंच होने वाला है ऐसा रियलमी और फिसियल साइट पर टीज कर रहा है तो देखिए रियलमी 24 तारीक को इसके साथ क्या-क्या फीचर और क्या-क्या चीज लाता है तो दोस्तों बस वीडियो में इतना ही तब देखे